आपका स्वागत है अब रुख करते हैं आज के एडलाइन्स पर इदान परिशे चुनाव के मद्दिनसर जलादिकारी ने सभी दलों के लीब बैठक कॉंग्रिस प्रबक्ता अतुल लोंडे ने जला सतर न्यायले में दायर किया चिका महिलाओं ने अस्ति होते ही सूरी को अर्ग दे मांगी कुशाली छट पर्व को लेकर नाकपुर में उत्साह का माहूल और अब कबरे विस्तार से एक जनवरी 2022 को महराज विधान परिशद की साथ सीटें रिक्त हो जाएंगी इन मिनाकपुर में स्थानी स्वराज संस्था की एक सीट शामिल है कलेक्टर विमला आ ने सभी राजनितिक दलों की बैठक बुलाकर आचार सहिता का पालन सक्ती से करने को कहा उन्होंने कहा कि चनाव में जिले में सत्ता और सरकारी तंत्र का दुरुप्योग नहीं होगा साथ ही किसी भी मंत्री स्थरिय बैठक में सरकारी अधिकारी शामिल नहीं होगे और किसी भी मंत्री को जिले में बैठक करने की अनुमती नहीं होगी जिला अधिकारी ने कहा कि जिला निर्वाचन अधिकारी के अनुमती के बिना स्थानी निकायों की अत्यावशक बैठके भी नहीं की जा सकती जोरान किसी भी तरह की राजनेति घोषना, सरकारिकार्क्रमों की घोषना नहीं की जा सकेगी सांसर्थ विदायक निधी से कोई नया काम नहीं हो सकेगा इस समद्ध में होने वाले खर्च पर जिला, माधियम, प्रमारन एवं निगरानी समिधी का नियंतरन होगा, सोशल मीडिया पर अनाधिकृत प्रचार, बल्क, SMS जैसी सेवाओं के अरमती नहीं होगी। इस चनाव में भी आचार सहिता होगी। उन्होंने सभी राजनित्क दलों से यसुनिश्रित करने को कहा कि कहीं भी आचार सहिता का उलंगन ना हो। पर कुछ नए पॉलिशीज हैं या कुछ नए प्रोग्राम्स आनॉंस नहीं कर सकते हैं, रेस्टाउस का यूज है, वहिकल का यूज है, या अगर हमें सोशल मीडिया का यूज करना है, प्रेस में इंफरमेशन देनी है, प्रोग्राम्स आयुजित करने हैं, वेहिकल्स किस तरह से इस्तिमाल के जाए, वो यूजिल रूटीन जो होते है उसी का ही, इस बार भी हम वो ही फॉलो करेंगे, और एलेक्शन प्रक्रिया जो है ये 16 नवेंबर को नोटिफिकेशन हो को है, इलेक्शन का टाइम सुबह 8 बजे से 4 बजे तक रहेगा, और जो मेंबर्स अफ एलेक्टेट बोडीज, लोकल बोडीज है, ये सारे इसके इसके इलेक्टर्स रहते हैं, साधरमता कुछ 613 के करीब हमें इन्फरमेशन आई थी, अभी फोटर्स लिस्ट हम फाइनल कर रहे हैं, जिला परिशद से, महानगर पालिका से और नगर परिशदों से हमने आप उनके फिकर्स मांगे हैं, ये जल्दी हम फैनलाइस कर देंगे, और इसके हिसाब से सारी वोटिंग प्रक्रिया और इलेक्शन प्रसेस की जाएगे. कॉंगर्स प्रवक्ता अतुल लोंडे की ओर से सोमया के खिलाफ मानहानी का दावा दायर किया गया. जिस पर सुनवाई की बाद जिलासतर न्यायले की कनिष्ट दीवानी न्यायाधीश वीवी सावरकर ने किरीट सोमया को नोटिस जारी कर 20 नवेंबर तक जवाब दायर कर कर महाविकास आगारी सिरकार द्वारा वसूली करने का खोकला दावा किया. यहां तक कि इसमें कॉंगर्स को 20 प्रतेशत का हिस्सा मिलने की जानकारी न्यूस चैनल पर चर्चा के दौरान जागर की. कार्क्रम के दौरान ही सबूतों के बिना इस तरह के आरोप के जाने पर कानुनी कारवाई करने की चेतावनी दी गई थी. बावजूद इसके अब तक सोमया ने किसी तरह के सबूत नहीं दिये हैं. भाजपा के वरिशनिता सोमया ने जान बूच कर कॉंगर्स की बदनामी करने का कपोल कपित आरोप मुड़े हैं. पार्टी की छवी खराब करने तथा जन सामाने में संब्रम की स्थिती पैदा करने के लिए जान बूच कर यह कृत्य किया. लोंडे ने कहा कि सोमया लंबे समय से राजनीती में हैं. इस तरह से चैनल में आरोप करने पर इसका असर कहा तक होगा? इसकी भली भाती उन्हें जानकारी है. यही कारण है कि ब अनुरोध अदालत से किया. साथी इस दावे को मंजूर करने का अनुरोध भी किया गया. दायर दावे में कहा कि वर्तमान में भारती जंदापाडी राज्य में सत्ता से बेदखल हो गई है. इसे निराश होकर प्रतिवादी अनाप्शनाप जूटे आरोप कर लोगों में म विकास आगाडी की बदनामी कर रहा है. सोशल मीडिया पर अफ़ाव फैलाई जा रही है. बुद्धी ब्रह्म करने की दृश्टी से जान बूच कर यहकृत्य किया जा रहा है. पूच्पुरी समाज की महलाएं वो परिजनों ने अस्थ होते ही सूरे को अर्ग दे कर पूजा की. तालाबों और जलकुंडों में दीप प्रवाहित किये. इसके लिए वरत धारियों ने मंगलवार से ही तैयारी शुरू कर दी. घरों में खरना रस्म के साथ प्रसाद ग् कर वरत करना भी शुरू कर दिया था. इसका समापन गुरवार को ओधित होते सूरे की पूजा के बाद होगा. इधर छट पूजा करने वालों में इस बार ऐसी महलाएं भी शामिल हुई जिनोंने पहली बार 36 घंटे का निर्जिला वरत रखा. इन महलाओं का कहना है कि उप प्राप्ति पर उसकी अच्छे स्वास्त की कामना तो कोई महामारी से परिवार को बचाए रखने के लिए छट मया और सूरीदेव के प्रती कृत अगनिता व्यक्त करने के लिए उपवास कर रहा है. महलाओं का कहना है कि पूर्ण मनुरत के लिए साधना और उपासना दोन अंटी करप्शन ब्यूरो की टीम में विद्वार को नाकपर सुधार प्रन्यास के चपरासी को 15,000 रुपए की रिश्वत लेते रंगे हातों गिर अफ्तार किया. डिमांड और आरेल लेटर देने की एवज में रिश्वत मांग की थी. पकड़ा ग्यारोपी विजे गौरी हलका नमबर 44 के खसरा क्रमांग 100 बटा एक में 56 और 57 नमबर का प्लोट खरीदा था. अब वो प्लोट पर मकान बनवाने की तयारी में थे. प्लोट का रिबांड और आरेल लेटर जारी करने के लिए उन्होंने एनाईटी के पूर्व विभाग में विभागी कारेकारी अध प्लोट को एक में विभागी कारेकारी लेने के लिए शिकायत करता को एक महिने के बीतर काम करके देने का आशवास्तन दिया. इसके बाद विजए ने शिकायत करता को मिलने के लिए पुलाया और चालान के सतरा हजार रुपे मांगे. उसम fren Tar fraud के पास उतनी रकम नहीं थी. तुरंट उन्होंने विजे को 4,000 रुपे दिये और दूसरे दिन खामला चौक पर 13,000 रुपे पहुचा दिये पैसे जमा करने की कोई रसीद उन्होंने नहीं मिली इसके बाद विजे ने काम करने के लिए 50,000 रुपे की मांग की पीडित व्यक्ती ने ACB से इसकी शिकायत की इंस्पेक्टर संजीवनी थोरात ने वेरिफिकेशन किया जिसमें विजे द्वारा मांग किये जाने की बात सपष्ट हुई बुद्वार को विजे ने शिकायत करता को पैसे लेकर कलमना स्थित कारले बुलाया एडवांस की तोर पर विजे ने शिकायत करता से 15,000 रुपे लिए जाल बिचा कर बैठी ACB की टीम ने उसे रंगे हातों दबोच लिया वारी थाना शेतर में चोरों ने दिन दाहारे एक कार का शीशा तोड़ कर डैशबोर के ड्रॉड से 3,90,000 रुपे उड़ा लिए इस घटना से परिसर में खलबली मच गई पुलिस ने लक्षमी नगर चंदरपुर निवासी सचन अशोक मूले की शिकायत पर मामला दर्च किया पुलिस ने बताया कि सचन भद्रावती में कार डेकोरेशन की दुकान चलाते हैं और नीजी कंपनी में भी काम करते हैं अंगलवार की दोपहर दो बज़े के दुरान कार खरीदने के लिए वाड़ी आये थे उन्होंने अपनी कार वाड़ी की तूली ट्रेड टॉली के सामने पार्क की एक व्यक्ति को चेक देने के लिए आटो डीलर के कारले में गए इस दुरान बाइक पर सवाद चार आरोपी वहां पहुँचे तो आरोपियों ने अपनी बाइक कार के सामने रोकी थोस वस्तू से सामने की पैसंजर सीट का शीशा तोड़ा डैशबोट के ड्रॉर में रख दिन दहाडे हुई वारदात के चलते परिसर के नागरिक भी दहशत में आ गये वारी पुलिस ने अग्यात आरोपी के खिलाफ मामला दर्च किया सीसी टीवी कैमरे के फुटेज खंगालने पर दो दुपईया वाहनों पर चार आरोपी दिखाई दे पुलिस को संदे है कि के आधार पर वारदात को अंजाम दिया गया गाड़ी के डैशबोर्ट के ड्रॉर में रकम रखी है और यहां आरोपियों को पता होना आश्चरी की बात है आरोपियों ने केवल पैसेंजर साइट का शीशा ही तोड़ा इससे साफ है कि वो जानते दे की रकम कहां रखी है बक्तो चला है एक ब्रेक का मिलते एक चोड़े से ब्रेक के बाद सब जानना चाहते हैं मेरा फेवरिट कालर मेरा फेवरिट देस्टिनेशन मेरी फेवरिट डिश पर कोई यह नई पूछता कि फेवरिट डिश मैं बनाती कैसे हूं अरे यार, जिसे टेस्टी खाना पसंद है, वो अच्छे टेस्ट तक पहांच ही जाता है. सुरुची मसाले. खाने में हो रुची, तो घर लाइए सुरुची. अपने सपनों के उडान भरने के इच्छा, तो हर किसी की होती है. पर पंग भी तो मस्बूद होने चीए, जो देखता है, Flywheel Aviation Academy. Flywheel Aviation Academy एक ऐसा इंस्टिटूट है, जहां पर एरलाइन और एरपोर्ट होस्पितालिटी और टूरिजम मनेजमेंट, साथ ही यहां कैमपस इंटर्वियू, गाइड़स बाइड़स्टिट्री एक्सपर्ट, प्राक्तिकल ट्रेनिग अट एरपोर्ट, एक्सपर्ट फैकल्टी, परसनल ग्रूमिंग जैसे कई सारे बेनफिट्स आप पास सकने हैं. फ्लाइवील एविएशन अकाडमी वन डिग्री त्री जब अपर्चुनिटिव फ्लाइवील एविएशन अकाडमी गिव्जी ओ डिग्री और डिप्लोमा विद जॉब फ्लाइवील एविएशन अकाडमी 365 गानी नगर L.A.D. कॉलिट स्क्वेर बिसाइड करनाट का बैंक नागपुर ब्रेक के बाद अपका स्वागत है दिन भर में चार मरीजों के ठीक होने के बाद विविद अस्पतालों से उन्हें चुटी दे दी गई अब तक जिले में 4,93,491 लोग संक्रमत हो चुके हैं वहीं 4,58,628 लोगों की जांत हो चुकी है फिलाल सिटी में 29 अक्टिव केस हैं जो विविद अस्पतालों में उपचार ले रहे हैं डॉक्टरों का कहना है कि दिवाली के दुरान लोग एक दूसरे से शेहर गाओं गए थे जिसाती सर्दी भी बढ़ गई है यहीं वज़ा है कि अगले कुछ दिनों तक पॉजिटिव की संख्या कुछ बढ़ सकती है लेकिन इसमें घबराने जैसी स्टिती नहीं है अभी मास्क आवशक है इन दिनों सर्दी जुकाम और खासी के मरीज बढ़ रहे है इस हालात में सोशल डिस्टिंसिंग का पालन बेहद अनिवारे है मिमारी से बचने से मास्क ही अनिवारे रूप से इस्तिमाल किया जाना चाहिए देखने में आ रहा है कि इन दिनों लोग बिना मास्क लगाए बीड़ वाली जगों पर घूम रहे है या उस व्यक्ति के साथ ही अनि लोगों के लिए भी खतरनाक हो सकता है पिछले दो वर्षों से ठाकरे सरकार ने कोई बड़ी परियोजना शुरू नहीं की है लेकिन गुंठेवारी अधिनियम के नुसार नियमिती करन शुल को 56 रुपए से तीन गुना बढ़ा कर 165 रुपए कर दिया है शहरी विकास मंतरी एकनाज शींदे ने गुंठेवारी आक्ट की अबदी 2001 से बढ़ा कर 2020 कर दी है लेकिन शासन आदेश के नुसार जियार निकाल कर राज्य सरकार ने डिमान की राशी को तीन गुना बढ़ा कर लोगों की जेब से पैसे निकाल कर अपनी तिजोरी भरने की तयारी कर ली है इस हमन में विदाय कृष्णा खोपड़े ने आरोप लगाया कि कुंठेवारी डिमान की शुल्क बढ़ा कर राज्य सरकार ने कुठारा घहात किया है लोगों को अपेक्षा थी कि अपने पसीने के पैसे में एक एक रुपया जोड़ कर नागरिकों ने ले आउट मालिकों से प्लोट लिए रेजिस्ट्री करने के बाद एनाइटी की ओर से नियमिती करण होगी हाला कि जिस प्रकार राज्य सरकार ने शुल्क बढ़ाया है उसे लोगों के सामने प्रश्टन निर्मान हो गया है कितना पैसा कहां से आएगा छाकरे सरकार लोगों को दिलासा देने के बजाए लूटने का काम कर रही है नागपुर में कॉंग्रेस के मंत्री शेहर की जंता पर थोपे गए तीन गुना शुल्क पर क्यों खामोश है क्या एक आँख से महंगाई देखने वाले कॉंग्रेस के तोते की दूसरी आँख से अंधे हो गए है पेट्रोल डीजल पर वैट कम करने की बात नहीं एस्टी हर्ताल की बात नहीं निराशितों के अट के अनुदान की बात नहीं तो क्या यह कुर्सी सिर्फ वसूली के लिए इन मंत्रियों को दी गई है पिछली अब्दी में भी दर 120 रुपे प्रती वर्क फुट था जब देवेंद्र फटनविस मुख्य मंत्री थे तो नोंने इस पर संग्यान लिया और इसे खटा कर 56 रुपे प्रती वर्क फुट कर दिया इसी तरह मुख्य मंत्री उदव ठाकरे ने भी इस माले में संग्यान लीना चाहिए और शुल्क वसूली पन नियमती करण का भी आदेश जारी कर जनता को दिलासा दे वेग्यानिक वो ओद्योगे के अनुसंधान परिशत के महासंचालक डॉक्टर शेकर मांडे ने कहा कि आज का छात्र कल का अनुसंधान करता है समारो के अद्यक्षटा पशुसंबर्धन मंतरी सुनील के दार ने की मंच पर उपकुलबती डॉक्टर आशीश पातुरकर अदिश्ठाता कारेकारी परिश्ट के पदादिकारी उपस्त थे वे ज्यानिक वो अध्योगिक अनुसंधान परिशत के महा संचालक दॉक्टर शेकर मांडे ने कहा कि सकारात्मक दुर्ष्टी को निर्मांड करना जीवन में प्रतेक संकट की वक्त आत्मविश्वा से सामना करना ही सही मायने में शिक्षा है अपने ज्यान का उपयोग समाज के वंचित घटक के लिए करें मंत्री केदार ने कहा कि प्राकृतिक संसाधनों की कमी संक्रामन रोग पशुधन शेतर की समस्या के लिए वीवी त्वारा अनुसंधान किया जाना चाहिए किसानों के लिए हितकारी अनुसंधान पर जोड़ कृशी भारतिय अर्थ व्यवस्ता की रीड है वही पशुसमबर्धन कृशी कीडी इस शेत्र में सतर्थ अनुसंधान की जरूरत है समारों में वर्ष दोहजार अठारा उननिस में दोहजार उननिस बीस में फिश्रीज डेरी चेकनलोजी में तीन चात्रों को डिगरी प्रद पंद्रा को रजट पदक प्रदान किये गए सिविल लाइन देश पांडे सभागरे में आईजित समारों में कुल चोहत्तर पदकों में बाईस पदक छात्राओं को दिये गए सरकारी विलीनी करण सहेद विविधे मांगो को लेकर स्टी कर्मचारियों की हरताल चौथे दिन भी जारी रही इसी बीच प्रशासन की आदेश की अफमाना करने वाले और 46 कर्मचारियों को निलंबित कर दिया गया मंगलवार को 18 कर्मचारियों के खिलाफ कारवाई के बाद स्टी कर्मचारी बढ़ा गए है स्टी कर्मचारी संग ने चेतावनी दी कि वह निलंबन से डरने वाले नहीं हरताल जारी ही रहेगी घाट रोड पर आंदोलन कर रहे स्टी कर्मचारियों ने कहा कि जब तक स्टी महामंडल का राज्य जरकारी सेवा में विले नहीं हो जाता तब तक आंदोलन जारी रहेगा नाकपुर में तीन जगहों गणेश पेट घाट रोड इमामबाडा में काम बंद कर आंदोलन किया जा रहा है अदालत द्वारा स्टी कर्मचारियों को हरताल खत्म करने और काम पर लोटने का निर्देश दिये जाने के बाद मुख्य मंत्री ने बुद्वार को स्टी कर्मचारियों से हरताल समाप्त करने का अनुरोध किया दूसरी और हरताली कर्मचारियों के खिलाव सक्त कारवाई किये जाने के बाद आंदोलन तेज करने की चितावνη दी गई यात्री सेवाओं के लिए बाहन उक्लब्द कराने के लिए स्कूल बसों और यात्री बसों को सड़कों पर उतरने की अनुमती दी गई इससे यात्रियों की यात्रा सुख़ध होने के बजाए आर्थे क्रूप से प्रभावित हुई यात्रियों से प्राप शिकायतों के बाद शेत्री परिवहन अधिकारी कारले में आपात बैठक बुलाई गई और सम्मंदितों को आवशक निर्देश जारी किये गए शेर के अंदर और बाहर यात्रा करने वाली यात्रियों से स्टी के मौझूदा किराय के समान किराया वसूला जाए अनिता आटियो द्वारा सक्त कारवाई की जाएगी दिवाली की चुटियों के बाद गुर्वार से एक बार फिर स्कूल और कॉलेज शुरू हो गए लेकिन सरकार ने अब तक पहली से साथवी तक स्कूल खोलने के बारे में कोई निड़ने नहीं लिया है वहीं दूसरी और विश्वे द्यालों की परिक्षा ओफलाइन होगी या उनलाइन ही जारी रहेगी इसको लेकर भी संभरम की स्थिती बनी हुई है इस बार दिवावली की चुटियों में कटौत ही की गई नाको शेर में आटवी से बारवी और ग्रामीन भागों में पाँचवी से लेकर बारवी तक स्कूल शुरू हो गए है जिनका क्षाओं को अब तक अनुमती नहीं मिली है उनकी ओनलाइन क्लासेज ही चलेगी सरकार ने इस बार दिवावी बोर्ट की परिक्षा ओफलाइन लेने की गोशना की है इस अमन में विभागी परिक्षा मंडलों को तयारी करने के निर्देश भी दिये गए माना जा रहा है कि अगले सब्ता इस अमन में बैठक होगी बैठक के बाद परिक्षा का टाइम टेबल भी खोशित किया जा सकता है ओफलाइन परिक्षा होने से अब छात्रों को पहले जैसी मेहनत करनी पड़ेगी वही तीन-चार महीनों के भीतर पाटेकरम पुरा करने के लिए शिक्षिकों को नियोजन करना होगा स्कूलों के साथ ही गुरवार से कॉलेज भी शुरू हो गए फिलाल कॉलेजों में स्कूलों की तरह ही ऑनलाइन और ओफलाइन दोनों से विधा रखी गई है लेकिन वैक्सीन के दोनों डोस लेने वाले छात्रों को प्रवेश दिया जाएगा विध्यापीट द्वारा दिसंबर से विंटर परिक्षाएं ली जाती है इस बार परिक्षाएं ओफलाइन होगी या ओनलाइन ही रहेगी इस बारे में अब तक सपर्ष नहीं हो सका है विद्यापीट सूत्रों का कहना है कि जब तक सरकार द्वारा कोई निर्णे नहीं दिया जाता तब तक विद्यापीट द्वारा घोशना नहीं की जाती माना जा रहा है कि विंटर की परिक्षाएं ओनलाइन पदती से ही ली जाएंगी जबकि समर की परिक्षाएं ओफलाइन पदती से लेने का निर्णे हो सकता है तो सुभा के प्राइम टेम नियूज में अभी इतना ही आप से फिर बुलाकात होगी तब तक देखते रहिए विकेबी नियूज नमस्कार